ये तस्वीरें सीधी आपको हम दिखा रहे हैं अयोध्या से। अयोध्या से पीएम मोदी की ये तस्वीरें, रामलला के दर्शन और पूजन करते हुए पीएम मोदी की सीधी तस्वीर आपके सामने। लोकसभा चुनाव के बीच में पीएम मोदी पहुँचे हैं अयोध्या, वहाँ की ये तस्वीर आपके सामने। भव्य मंदिर में विराजमान होने के बाद, प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के बाद पीएम मोदी का ये पहला दौरा है अयोध्या का, और वहाँ पर भगवान रामलला का आशीर्वाद लेते हुए पीएम मोदी दर्शन कर रहे हैं। इस वक्त सीधी तस्वीरें आपके सामने हमने रखी हैं। तीसरे फेज की वोटिंग होनी है सात तारीख को, लेकिन उससे पहले धुआंधार प्रचार पीएम मोदी करते हुए अलग-अलग हिस्सों में जाते हुए, और आज वो पहुँचे हैं अयोध्या। भगवान राम का दर्शन इस वक्त पीएम मोदी कर रहे हैं। दर्शन पूजन के बाद उनका रोड शो भी होना है। ये तस्वीर अयोध्या से सीधी आपके सामने है। देखिए, अयोध्या का ये रामपथ 2024 का विजय पथ क्या साबित होगा? सीएम योगी आदित्यनाथ भी यहाँ पर मौजूद हैं, पीएम मोदी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। उनका कुल दो घंटे का यहाँ पर पूरा कार्यक्रम अयोध्या में। इस वक्त Ram Mandir में मौजूद है पीएम मोदी, वहाँ पर रामलला का दर्शन पूजन पीएम मोदी कर रहे हैं और उसके बाद उनका रोड शो भी होगा। पीएम मोदी का जो पूरा रोड शो का रूट प्लान है वो भी आपको हम दिखा रहे हैं। रामलला के दर्शन, उसके बाद सुग्रीव किला रोड से उनके रोड शो की शुरुआत होगी। लता मंगेशकर चौक रोड शो यहाँ पर जाकर के खत्म हो जाएगा। उसके बाद एयरपोर्ट से भुवनेश्वर के लिए वो रवाना होंगे। दंडवत साष्टांग करते हुए पीएम मोदी। अयोध्या की ये तस्वीर सीधी आपके सामने। रामलला से आशीर्वाद जीत का, क्योंकि देखिए एक और देश भर में अलग-अलग हिस्सों में लगातार वो जाकर के प्रचार भी कर रहे हैं, जनसभा को संबोधित कर रहे हैं और वहाँ से वो दोहराते हुए नजर आ रहे हैं कि तीसरी बार फिर से उनकी सरकार बनने जा रही है और यहाँ पर पहुँचे हुए हैं अयोध्या, भगवान रामलला के दर्शन पूजन कर रहे हैं पीएम मोदी।
और एक बड़ा संदेश यहां से देते हुए मोदी दो घंटे तक कुल यहां पर रहने वाले हैं। इसके थोड़ी देर के बाद उनका रोड शो भी शुरू हो जाएगा। लोग बेतहाशा वहां पर इंतजार भी कर रहे हैं कि PM Modi का रोड शो जब शुरू होगा तो वो एक झलक उनकी देख पाएंगे। भव्य मंदिर भगवान राम का बना, 500 सालों का जो इंतजार था वो खत्म हुआ। उसके बाद इसी साल जनवरी में प्राण प्रतिष्ठा भगवान राम की प्रतिमा की। उसके बाद अब ये पहली बार है जब यहां PM Modi पहुंचे हुए हैं प्राण प्रतिष्ठा के बाद। यहां से आशीर्वाद लेकर निकलेंगे PM Modi और फिर उनका रोड शो शुरू हो जाएगा सुग्रीव किला से। देखिए, 5 अगस्त 2020 को Ram Mandir का भूमि पूजन किया PM Modi ने ही। 23 अक्टूबर 2022 को अयोध्या में भव्य दीपोत्सव हुआ। 30 दिसंबर 2023 अयोध्या के कई प्रोजेक्ट की शुरुआत यहां पर हुई। 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की पूजा अर्चना की वो तस्वीरें भी आपने देखी। 5 मई 2024 यानी कि आज यहां पर पहुंचे हुए हैं PM Modi और दर्शन पूजन कर रहे हैं। इसके बाद उनका एक भव्य रोड शो भी होना है। Ram Mandir में दर्शन पूजन और उसके बाद सुग्रीव किला से रोड शो की शुरुआत करेंगे PM Modi, जो कि लता मंगेशकर चौक पर जाकर के रोड शो उनका खत्म होगा। उसके बाद फिर आगे एयरपोर्ट वो जाएंगे, वहां से उनको भुवनेश्वर भी निकलना है। अभी इस वक्त मंदिर में ही मौजूद है PM Modi और वहां पर दर्शन पूजन कर रहे हैं। सीधी तस्वीरें हमने आपके सामने रखी।